अगर आप एक Electrical Power Line and Cable Workers हैं और Canada में काम करना या Permanently Migrate होना चाहते हैं, तो यह वीडियो आप ही के लिए हैं. Hello Friends, हमारे चैनल A to Z Immigration Updates पर आपका एक बार फिर से स्वागत है. हम अपनी वीडियो सीरीज Canada Immigration Pathway for Skilled Migrants में एक और Skilled Profile वीडियो के साथ हाजर हैं. इस वीडियो में हम आपको Canada में Electrical Power Line and Cable Workers के Profile Description, Education अत्वा लाइसेंस की Requirements, Median तथा Retirement Age, Career Scope, विभिन प्रोविंसेज में Electrical Power Line and Cable Workers की Current Job Openings और सबसे जरूरी Factor, Average, Maximum तथा Minimum Weekly और Hourly Wage Rate के बारे में बताएंगे. ये सारी Information जानने के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखें. आप हमारे WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन करके Immigration से संबंधित सभी latest news अत्वा अन्य जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकते हैं. और हाँ, अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब, लाइक और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें. So, let's start with the video. तो आईए सबसे पहले आपके प्रोफाइल की डिस्क्रिप्शन देखते हैं. कैनिडा में हर एक ओक्यूपेशन के लिए एक प्रोपर प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन दी गई है. ये डिस्क्रिप्शन उस प्रोफेशन के वर्क एरियाज और विभिन इंडस्ट्रियल सेक्टर्स के लिए जरूरी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में अच्छे से बताती है. इलेक्ट्रिकल पावर लाइन और केबल वरकस के मुख्य काम, इलेक्ट्रिकल पावर लाइन और केबल वरकस टील, लकडी या कंक्रीट के पोल्स, टावर्स और गाय वायर्स की इंस्टालेशन और मेंटेनिंस करते हैं. वे conductors और related wiring को splice, solder और insulate करते हैं power distribution और transmission networks को जोडने के लिए इसके अलावा वे overhead और underground power lines और cables का inspection और testing करते हैं और street lighting systems की installation और maintenance भी करते हैं वे अन्य कर्मचारियों के साथ मिलकर काम का assignment की तयारी और पूरा करने के लिए co-ordinate करते हैं Canada में हर occupation के लिए एक specific education level की जरूरत निर्धारित है इसके इलावा कुछ job sectors में काम करने के लिए licensing अत्वा अन्य certifications की भी जरूरत रहती है तो आईए अब आपके profile के लिए जरूरी education requirements के बारे में देखते हैं electrical power line और cable workers के career का परिचे ये career उनके लिए है जो electrical distribution और transmission systems में interest रखते हैं ये professionals, overhead और underground power lines और cables, insulators, conductors, lightning arresters, switches, transformers जैसे उपकरनों की installation, maintenance, troubleshooting और repairing में expert होते हैं Canada में काम करने की न्यूनतम आयू 16 वर्ष निर्धारित है परंतु हर profession के लिए एक तैशारीरिक तथा मानसिक strength चाहिए होती है इसके अलावा ज्यादातर sectors में काम करने के लिए कुछ specific experience भी मांगा जाता है इन सब जरूरतों को मदेनजर रखते हुए Department of Statistics Canada आपके profile की median work age और retirement age तै करता है अगर बात करें electrical power line and cable workers की तो electrical power line and cable workers के profile पर काम करने वाले professionals की औसतन आयू 38 वर्ष है और electrical power line and cable workers के लिए सामान्य retirement की आयू 63 वर्ष है किसी भी नए country में move होने से पहले आप वहाँ पर उपलब्ध रोजगार के अवसरों के बारे में जानना चाहेंगे तो अब हम Canada में आपके profile पर काम कर रहे professionals की कुल संख्या देखेंगे और इसके इलावा आपके profile के लिए उपलब्ध current job openings का analysis भी करेंगे Canada में Electrical Power Line and Cable Workers के profile पर काम करने वाले professionals की कुल संख्या 28,400 है अगर हम Electrical Power Line and Cable Workers के province wise count की बात करें तो Saskatchewan, Ontario, Alberta सबसे ज्यादा Electrical Power Line and Cable Workers वाले राज्य हैं Canada में फिलहाल उपलब्ध job openings की कुल संख्या 110 है इन openings को देखने तथा अपलाई करने के लिए आप description में दिये गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं किसी एक profile के लिए Canada के अलग-अलग provinces में professionals की मांग कम या ज्यादा हो सकती है professionals की यह demand उस province में मौजूद employment की opportunities और संबंदित industry sectors के आकार पर निर्भर करती है तो अब हम आपके profile में job openings की संख्या के आधार पर provinces की list देखेंगे jobbank.gc.ca द्वारा उपलब्द कराए गए हालिया आंकणों के अनुसार इस वीडियो की publishing date तक electrical power line and cable workers के profile पर 54 job openings के साथ सस्कैच्वन लिस्ट में सबसे उपर है जबकि Quebec सिर्फ 21 job opening के साथ इस लिस्ट में सबसे आखरी पाइदान पर है आपके profile से जुड़ी latest job openings और उन्हें apply करने का link इस वीडियो की description में दिया गया है अगर आप इन में से किसी भी job के लिए apply करना चाहते हैं तो वीडियो में दिये गए link को अभी click करें अब हम सबसे important job factor की बात करेंगे जो कि आपकी salary या hourly wage rate से संबंधित है Job bank, GC, CA की द्वारा हाल ही में दिये गए आकडों के अनुसार हमने Canada में आपकी profile के लिए minimum, maximum और median wage rate का analysis किया है तो आएए देखें की ये आखड़े आपके profile के बारे में क्या बताते हैं Canada में electrical power line and cable workers हर घंटे और सतन 49 Canadian dollars कमाते हैं इस वीडियो की recording तक आपके profile के लिए Canada में maximum wage rate 51 Canadian dollars है और minimum wage rate 23 Canadian dollars है Electrical power line and cable workers के profile के लिए British Columbia सबसे ज्यादा wage rate के साथ चार्ट में सबसे ऊपर है जबकि New Brunswick सबसे कम wage rate देने वाला province है इसके इलावा अगर आप Canada की सभी provinces की एक detailed wage wise ranking देखना चाहते हैं या फिर अपनी favorite province में आपके profile के लिए उपलब्ध job opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो description में दिये गए link को ज़रूर क्लिक करें Immigration Pathways Canada में migrate होने के लिए कई visa options तथा immigration pathways उपलब्ध हैं इन options के जरिए skill professionals सीधे permanent residency, work visa या study visa प्राप्त करके Canada में settle हो सकते हैं अगर आप भी अपने profile से संबंधित visa options को explore करना चाहते हैं तो इस वीडियो की description में दिये link पर अभी click करें और हमारे experts के साथ एक consultancy session बुक करें हम अपने global clients के लिए हर प्रकार की immigration services के साथ एक one-stop online immigration platform देते हैं आप हमारे experts की team द्वारा online consultancy sessions, assessment application filing, employer search, LMIA filing, work visa filing तथा PR filing जैसे विभिन विशेओं पर किसी भी तरह की assistance ले सकते हैं इसके अलावा, अगर आप एक Canadian style resume बनाना चाहते हैं या फिर अपने लिए Canada में settle होने की best possible options को explore करना चाहते हैं तो आप हमारे experienced migration advisor के साथ एक expert consultation session बुक कर सकते हैं हमारे experts आपकी profile तथा आपके मोजुदा circumstances का detailed analysis करके आपको best advice देंगे तो अपने profile पर गंभीरता से चर्चा करने के लिए description में दिये गए link पर जाकर अभी ही expert session जरूर बुक करें इसके इलावा अगर आप एक Canadian employer हैं तो आप अपने business के लिए best manpower को hire करने और उनके LMIA application या work visa की filing करने के लिए भी हमारी team से संपर्क कर सकते हैं हमें उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत सी काम की जानकारी मिली होगी immigration से संबंधित ताजा जानकारी सबसे पहले पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें और हाँ, बेल आइकोन को दबाना ना भूले Facebook और Instagram पर follow करने के लिए description में दिये link पर क्लिक करें इस वीडियो को अंतक देखने के लिए धन्यवाद और हम जल्द ही एक और informative वीडियो के साथ आपको फिर मिलेंगे